नमाशकार जैश्री किष्णा, मैं राकेश सिवानी एस्टो चैनल में आपका बहुत बहुत सा अगत करता हूँ यह मेरी अस्ट्रोजिकल सिरीज का लेक्चर नमबर 33 है जिसका पार्ट 10 है और जैसा कि आप जानते हैं कि मैं संतान के ओपर यह पूरी सिरीज बना रहा हूँ कि संतान कैसी होगी, कितनी संख्या में होगी, बेटा होगा, बेटी होगी, आपकी इज़त करेगी या नहीं करेगी यह सारी चीजें मैंने आपको अपनी वीडियोस में बताई हैं, इससे पुरानी वीडियो देखने के लिए जो पार्ट 1 से पार्ट 9 है, 33 लेक्चर के, आप www.shivaniastro.com पे जा सकते हैं, website विजिर कर सकते हैं, वहाँ पी वीडियो सेक्षन में आपको यह मिल जाएगा अब मैं इसमें आपको बताने जा रहा हूँ कि जैसे मैंने पिछले वाले मैथड वीडियो में मैंको बताया था लेक्चर, जो मेरा पार्ट यह इसके इंतर 9 था, जो की सटिक मैथड था, कैसे अस्टक वर्क से देखते हैं, कि संतान सिंख्या कितनी होगी, और उसके रिज संक्या के बारे पर निकानने के लिए है, इसको भी देखिए, तो आप जो ये 2-3 मैथड मैं आपको बता रहा हूँ, इन मैथड को आप देखिए, और उनको करीब 20 से 25 कुड़ियों पर लगाई है, तो आप उसके बाद आप रिजल्ट बताईए कैसा आता है, मेरे खाल से आपको अपने प्रशन का जवाब मिल जाना चाहिए, और कोई न कोई मैथड आपको उसमें से ऐसा मिल जाएगा, क्योंकि इसके बाद जो मैथड मैं आपको बताऊंगा, वो मैथड ऐसा है, जिसको मैंने कई कुड़ियों बला कर देखा है, वीपी गोल साब ने वो मैथड बताया है, और उसके रिजल्ट्स 95% से उपर एड़ेक्टली सही आते हैं, आज जो मैं मैथड आपको बताने जा रहा हूँ कि संतान संख्या कितनी होगी, कितनी नहीं होगी, उसके बारे में चार स्टेप हैं, ये जैमिनी रिशी की पदती पे अधारित है, चार स्टेप क् होता है, इस तरह से ना अरुधा लगन जिसे बोलते हैं, ऐसे लगन होते हैं, तो पांचवे हाउस का पदा आपको निकालना है, दूसरा चीज यह है कि नमबर ऑफ प्लैनेट्स इंदी फिफ्त पदा, तो जो पांचवे पदा है, उसमें कितने प्लैनेट्स हैं, वो देख है, उन सब का टोटल कहीजिए, टोटल करने के बाद आपको मिलेगा संतान संक्या कितनी होगी, इसके लिए मैं आपको ये दो एक्जामपल मैंने दिये हैं, इनमें डेट अप बर्थ और प्लेस सब मैंने उसमें लिखा हुआ है, आप ये कुंडली बना के वकाइदा आपक कि इस कुंडली के हिसाब से और इस कुंडली के हिसाब से इस पद्धिदी के हिसाब से कितनी संदार आती है, तो देखिए सबसे पहले हमने बताया कि वर्क आउट दी पदा और फिफ्थ हाुस, फिफ्थ हाुस का पदा निगालने के लिए ये देखिए, देखिए चार पांट छे शाथ आठ नौ दस यानि इससे दस्वे भाव में किया है वीनस तो वहाँ से दस्वा भाव चलिये एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस तो यह जो आठ नंबर आ गया यह आपका फिफ्थ हाउस का पदा आ गया फिफ्ध हाउस पन गे यह आठवा नमबर आ गया कैसे पांचवा हाउस देखिए पांचवा हाउस में बैठे ही वे राशी देखिए उसका स्वामी देखिए स्वामी हुआ शुक्र उस राशी से वो स्वामी कितनी दूर गया है यह काउंट कीजिए इस राशी से स्वामी इसका जो वीनस है वो गया वाया है दसवे भाव में वो हमने काउंट कर लिया फिर जो स्वामी है जितने भाव आगे गया है उतने ही भाव स्वामी से आगे चलिये उतने ही भाव में आगे चलिये तो वीनस से दस भाव आगे चलते तो हमारा ये आठ नमबर राशी आती है वरश्चिक राशी यानि ये हमारा पांश हाउस का लगन पद जो आता है या पद लगन आता है और इसका जो लॉड बैटता है वो बैटता है मास मंगल ठीक है तो ये आप लेट देख लिया अब हम इस पर कैल्कुलेट करते हैं तो पहला हमरा रहा प्लेट प्लेट जो लगन आता है पद लगन जो फिफ्ट हूस का आता है वो आठ नमबर आता है वो अमने निकाल लिया नमबर ओफ लेट सिल दी फिफ्फदा अगर आप देखें कि आपका जहां फिफ्द पदा है वहां पे रिएक काउंट हो गया number of planets with lot of 5p lot of 5p कौन है हमारा मंगल पांचवे पता का जो स्वामी है वो बनगल है प्रश्चिक्र स्वामी मंगल कितने प्लैनेट के साथ है मंगल के साथ जुपिटर बैठा हुआ है एक तो जुपिटर के साथ मंगल बैठा हुआ है तो यह हमारा निकल गया एक जो number of planets in the 5th पदा हमारा एक है शनी number of planets with lot of 5th पदा वो हमारा एक है जुपिटर number of planets expected by the lord of 5th पदा यानि मंगल कितने ग्रहों को देख रहा है फिप पदा मंगल अगर आप देखें तो मंगल हमारा इस कुडली में यहाँ पर है तो एक तो यह चंद्रमा को देख रहा है चंद्रमा को देख रहा है एक चंद्रमा दूसरा को इक रहस्मन ही आता चार हाँ एक सूरस को देख रहा है सूर्य को देख रहा है तो expect जो कर रहा है मंगल वो कर रहा है हमारा moon को और sun को यानि 2 planets को expect कर रहा है तो total कितना आगे है इसका? है total आगे है चार यानि संतान संकिया चार है इस इस खुंड़ी होई है कि आप software से खुंड़ी बना करो ये देख भी सकते हैं authentic concept भी कर सकते हैं कि संतान संकिया चार ही आती है और चार इसके साब से ये निकलता है तो जैमिनी पदिती में ये पहले देखिए कि पांचवे हाउस का पदा लगन बना ये फिर देखिए कि पांचवे हाउस का पदा लगन कौन सा है उसका स्वामी कौन सा है वो देखिए फिर देखिए जो पांचवे हाउस का पदा लगन है जब वो अपने बना लिया तो वहाँ पे कितने ग्राज बैठे हैं वो काउंट कीजिए फिर पांचवे पदा लगन का जो स्वामी है उसके साथ कितने ग्राज बैठे हैं वो देखिए फिर वो स्वामी कितने ग्रहों को देख रहा है वो देखिए और सबकाज टोटल करेंगे तो आपका ये संख्या आ जाएगी जो बताएगी अप संदान से कितनी होगी अब जैसे यही चीज हम सेकंड एक्जाम्पिल में देखते हैं second example में इसको अगर हम देखें simple academy के पांचवा house कौन सा है ये वाला जहां पर वर्षिक राशी लिखी हुई है इसका मालिक हुआ मंगल ये कहां गया है अपनी राशी से अपनी राशी से ये गया है 7th, 8th, 9th, 10th, 11th अपनी राशी से 11th house में गया है तो 11th house में गया है मंगल, तो मंगल से 11th house देखें कौन सा बेटता है तो मंगल से 11th हमने देखा तो 7, 8, 9, 10, 11 ये चार नमबर आ गया कर्क लगन आ गया हमारा तो हमारा जो पता लगन है वो कर्क आ गया जिसका स्वामी होता है चंद्रमा, मून अब इसमें अगर हम देखें उसके साथ कितने पलेट है उसके साथ कोई पलेटर नहीं बैठा तो 0 हो गया, 1 प्लस 0 फिर देखिए कि number of planets expected by the moon lord of fifth पदा कितने planets को यह देख रहा है moon की seven दरस्टी होती ही खाली वो यहाँ सामने कोई planet नहीं है तो किसी भी planet को वो नहीं देख रहा है zero तो कुल मिलाके total एक यह मैंने यहां लिखावाया कि एक ही संतानिम के है और यह एक संतानिस में आती है तो इसका देखने का क्या तरीका मैंने आपको बताया कि पहले fifth house का पदा ग्याद कीजिए तो पदा लगन लगाने के लिए मैंने आपको बता दिया कि जो राशी है fifth house में उस राशी से उसका स्वामी कहा गया है उतने भाव तक गिनिए उतने भाव गिनने के बाद उस स्वामी से फिर उतने भाव और आगे चलिए तो जो राशी आएगी हमारी इसमें चार नमबर राशी आई दिकर यह आपका पदा लगन आ जाएगा इसका स्वामी नोट कर लिजिए चंद्रमा हो गया इस पदा लगन में कितने ग्रह बैठे हैं यह देखिए एक ग्रह बैठा है चंद्रमा इस पदा लगन का जो स्वामी है वो देखिए कौन है वो चंद्रमा है वो कितने ग्रहों के साथ बैठा है वो चेक कीजिए तो वो अकेला बैठा हुआ है तो कोई ग्रह साथ में नहीं है उसके जिरो हो गया थर्ड वो कितने ग्रहों को देख रहा है ये देखिए तो उसकी दरस्टी साथ भी होती है साथ ग्रह में कोई ग्रह नहीं है तो वो भी कुछी को नहीं देख रहा है जिरो आ गया तो आप समझ रहे हैं कि यह भी एक पद्दती है जैमिनी पद्दती जो कि जिससे की मी संतान संख्या निकाली आती है तो आपको मैंने आज क्लासिकल्स के साफ से क्या पद्दती होती है और आपको अस्टकवर के साफ से क्या पद्दती होती है और इस जैमेनी रिशी से क्या पद्दिती हमारी निकलती है इस पद्दिती से तो यह चीज मैंने आपको छोटा बताया है तो इनको आप बस मेरी आप से यही रिक्वेस्ट है कि आप इन्हें कार्णली चेक कीजिए और कम से कब एक दो कुड़ी पर लागे हमत देखिए कम से यह ज़ादा ज़ेटिक बैटता है तो मेरे इसाब से अस्ट्रगवर्वाले के रिजट को ज्यादा अच्छे आये थे इसके मुकाबले क्योंकि इसके रिज़ट मुझे 60 से 70 करीं मिले हैं लेकिन उसके रिज़ट मुझे 70 परसंट अनवाव मिले हैं और इसके बाद जो ने इस सो में से पिचानवे कुंडली में वो सही आंसर आएगा कम से कम जो उस कुंडली के साफ से आता है तो आप इन सब को लागर देखिए फिर बताइए कमेंट्स कीजिए जो चीज समझना है तो कमेंट्स करके पूछ सकते हैं नहीं तो मेरी इस वेबसाइट पर www.shivania.com पर जाके वीडियो सक्षन में वो पुराने वीडियो को सारे देख सकते हैं आशागरता हूँ आपको सारा समना आया होगा बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि कानली मेरे इस चैनल को सब्स्राइब कीजेगा तकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और आगे भी मैं इस तरह की नई न हुआ हुआ है